नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे आप सभी। जैसा कि आपको विदित है कि delhi university ने अपना फर्स्ट राउंड का जो सीट एलोकेशन है वो अनाउंस कर दिया है। 16 अगस्त से आपका शुरू हो गया है और आपको बहुत कम समय मिला है। तो इस समय को देखते हुए आपको कौन-कौन से स्टेप फॉलो करने हैं, कैसे कैसे क्या क्या करना है, पूरी डिटेल में बताने वाला हूं। यानी ये वीडियो देखने के बाद में आपका कोई डाउट नहीं रहेगा। कंप्लीट प्रोसेस सारा का सारा स्टेप बाय स्टेप क्या क्या करना है, कैसे कैसे करना है, पूरा डिटेल से मैं बताने वाला हूँ, और वो भी बहुत कम समय के अंदर। तो आपके लिए वीडियो बहुत उपयोगी साबित होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो उन सभी विद्यार्थियों को जिनका फर्स्ट राउंड में सीट एलोकेशन हो गया है, उन सबको बहुत बहुत बधाई, कांग्रेचुलेशन। जिन विद्यार्थियों ने हालांकि देख लिया होगा, फिर भी कोई विद्यार्थी ऐसा रह गया है जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है कि फर्स्ट राउंड में उनको सीट एलोकेशन हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसको DU की जो ऑफिशियल वेबसाइट है U G admission dot U O D dot A C dot in पर जाना है। वहां जाकर के अपना एप्लीकेशन नंबर और अपना पासवर्ड लगाना है। उसके बाद में कुछ वो आपको पूछेगा, वो बता करके उसके बाद में आपको दिख जाएगा कि आपका एलोकेशन क्या हुआ है, कहाँ पर हुआ है, कौन से कॉलेज मिली है, कौन से रैंक रही है, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। जो आपके मनपसंद कॉलेज थी आपको मिली है नहीं मिली, पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी। तो सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई उन विद्यार्थियों किन किन को सीट एलोकेशन फर्स्ट राउंड में हो गया है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अब बात करते हैं हमें क्या क्या स्टेप फॉलो करने हैं। सबसे पहले तो आपके पास जैसे ही आप देखोगे तो आपको फर्स्ट राउंड के अंदर आपका कट ऑफ भी दिखाएगा, आपको व्यू दिखाएगा। उसके अंदर आप देखोगे फर्स्ट राउंड के अंदर कि आपको कौन सी कॉलेज मिली, कौन सी सीट मिली है। जैसे ही आपके पास वो ऑप्शन आता है तो वहां पर एक ऑप्शन दिखाई देगा आपको कि भाई उसको एक्सेप्ट का, तो आपको एक्सेप्ट सीट एलोकेशन करना है। जो भी एक्सेप्ट सीट एलोकेशन जो आपको दिख रही है उसको एक्सेप्ट करना ही करना है, उसको येस करना है। जब तक नहीं करोगे तो आगे का प्रोसेस शुरू ही नहीं होगा। उसके लिए टाइम क्या रहेगा, चार बज के उनसठ मिनट तक संडे को अट्ठारह अगस्त, अट्ठारह अगस्त लास्ट डेट रहने वाली इसकी। चार अगस्त तक आपको ये काम करना, <clears throat> चार बज के उनसठ मिनट तक आपको अठारह अगस्त से पहले पहले ये काम करना है। और जितना हो सके जल्दी कर लीजिए, क्योंकि इसके बिना तो आप आगे कुछ कर ही नहीं पाएंगे। ये तो आपको करना ही करना, तो यस करना है, इसको आपको एक्सेप्ट करना है। जैसे ही आप यस कर लोगे उसके बाद में दूसरा जो स्टेप होगा वो होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अब आप सोच रहे हो कि सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए हमें जाना पड़ेगा क्या? नहीं, आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपने csas portal पे जब आपने रजिस्ट्रेशन कराया था तो बहुत सारे आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए होंगे। जब आपने डॉक्यूमेंट अपलोड जो जो आप जो जो, जो आपको आपकी कैटेगरी के हिसाब से चाहिए तो आपने डाले होंगे, तो कॉलेज अपने आप वेरीफाई करेगा। तो बाय प्रिंसिपल ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। कॉलेज आपका कॉलेज आपके csas portal पर आपने जो रजिस्ट्रेशन के समय डाले थे उसको वेरीफाई करेगा कि जिस जिस कैटेगरी के हिसाब से जो जो आपने डॉक्यूमेंट डाले थे वो सही है या नहीं है, जैसे आपकी मार्कशीट है, आपकी कैटेगरी का सर्टिफिकेट है एटसेट्रा। ये ऑनलाइन हो जाएगा, आपको ऑफलाइन कॉलेज जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद देन आपको फी पेमेंट का ऑप्शन विजिबल होगा, उससे पहले आपको फी पेमेंट का ऑप्शन विजिबल नहीं होगा एक्सेप्ट करने के बाद में।
डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो लास्ट डेट है वो भी मैं बता देता हूँ आपको, 16 अगस्त से लेकर के ये 20 अगस्त को चार बज के उनसठ पी एम तक है आपका। तो आप ये इतने टाइम के बीच में हो जाएगा। तो जिन विद्यार्थियों को अभी तक नहीं दिख रहा है कोई भी ऑप्शन, इसका मतलब आपकी कॉलेज ने आपका अभी तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं किया है। जैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा तो आपके पास फीस पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, क्योंकि कॉलेज के पास भी टाइम कितने का, 20 अगस्त तक का ये टाइम दिया है, 5 बजे तक का टाइम दिया गया है। तो 20 अगस्त से पहले पहले कॉलेज कभी भी आपको कर देंगे। किन किन विद्यार्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया है और उनके पास वेरीफाई लिखा हुआ आ रहा है और फी पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, जिन जिन विद्यार्थियों के पास आ रहा है वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि हाँ सर हमारे पास आ गया, जिनके पास नहीं आया वो भी बताना। जैसे ही आपके पास आ जाता है उसके बाद में अगर नहीं आता है तो देखो, अगर आपके पास नहीं आया तो जैसे आप अपने डैशबोर्ड पे जाओगे तो वहाँ पे आपको क्वेरीज दिखेगी। तो क्वेरीज में आपको स्पेशली ध्यान रखना है, चेक करते रहना है समय समय पर कि कुछ ऐसा कोई अदर डॉक्यूमेंट तो आपसे नहीं मांग रहे हैं। अगर नहीं मांग रहे हैं तो उसको आपको दो तीन बार दिन में चेक कर लेना, उसको आपको प्रोवाइड करना है। सर्टिफिकेट एटसेट्रा मान लो जो आपने लगाया उसके हिसाब से आपने अगर मान लो आपको सीट अलॉटमेंट हुआ तो वो आपके पास नहीं है तो आपको अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद में आपके पास फी का पेमेंट का ऑप्शन आएगा। फी पेमेंट का ऑप्शन कैसे कैसे आएगा, पहले आपने एक्सेप्ट किया है, उसके बाद में अप्रूव होगा, college by approve by principal होगा, उसके बाद में आपका फी का पेमेंट आएगा। फीस की बात आती है तो फीस आपकी कैसे होगी, क्या सेमेस्टर वाइज फीस है? नहीं, पूरे साल भर की फीस लग जाएगी आपकी, पूरे एक साल भर की फीस जो है इसमें लग जाएगी। अब बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर कितनी रहने वाली, क्या रहने वाली है। तो लगभग जो अप्रोक्सीमेट हम एवरेज बात करते हैं तो पंद्रह से लेकर पैंतीस हज़ार रुपये की जो फीस का रेंज जो है ये आपकी कॉलेज में अलग अलग कॉलेज और कोर्सेज के रहने वाला है। कई कोर्स ऐसे भी होते हैं जिनमें फीस आपकी एक लाख से ज़्यादा भी होती है, लेकिन एवरेज जो हम बता रहे हैं पंद्रह से पैंतीस हज़ार रुपये जो कोर्स है उनकी फीस रहने वाली है। बात करते हैं जैसे ही आपका इसकी लास्ट डेट क्या है, आपकी लास्ट डेट जो फीस के पेमेंट की है वो चार बज के उनसठ पी एम इक्कीस अगस्त लास्ट डेट है, है ना, ये लास्ट डेट है। बात करते हैं कि पेमेंट जैसे ही डन हो जाता है तो उसके बाद में क्या करना है। जैसे ही आपका फीस का पेमेंट हो जाता है, पेमेंट डन होता है, उसके बाद में आपके पास क्या-क्या ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। इस तरह के ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, विड्रॉ का, फ्रीज अलोकेटेड सीट का, अप्लाई फॉर अपग्रेड का, ये आपको ऑप्शन दिखाई देगा। <clears throat> वे विद्यार्थी जिनको DU में एडमिशन नहीं लेना है, उनका मन बदल गया कि नहीं यार हमें नहीं लेना, हमें और किसी कॉलेज में लेना है या और किसी यूनिवर्सिटी में लेना, तो वो तो विड्रॉ पर क्लिक करेंगे, तो एडमिशन जिनको नहीं लेना वो तो विड्रॉ पर ऑप्शन क्लिक करेंगे। अब बात करते हैं जिनको जो कॉलेज चाहिए थी, जो कोर्स चाहिए था वो मिल गया, अब उसको चाहिए ही नहीं, नहीं भाई मुझे नहीं जाना दूसरे कॉलेज में, मुझे तो पसंदीदा यही है, क्यों करना फिर, क्यों अपग्रेड करना। जब आपको जो कॉलेज जो कोर्स चाहिए था वो मिल गया तो आपको फ्रीज कर सकते हैं, फ्रीज अलॉटेड सीट। लेकिन मान लो कि जो कोर्स आपको मिल रहा है, जो कॉलेज आपको मिल रहा है, आपने जब चेक किया, आपने कट ऑफ में चेक किया तो आपको देखा आपकी प्रेफरेंस के अंदर वो तो सेकंड में था या थर्ड में था या फिफ्थ में था, उससे पहले और कॉलेज है वो आपके पसंदीदा कॉलेज है या आपके पसंदीदा कोर्स है, तो आपको अपग्रेड करना है, क्योंकि अपग्रेड करने के लिए आपको कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है। Apply to upgrade, apply for upgrade, जब आप अप्लाई करोगे तो उसमें आपको अपग्रेड के लिए कोई एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं देना है, ठीक है। तो उनको जिनको लग रहा है कि भाई मेरा भी सेकंड या थर्ड कॉलेज मिला, जो मुझे चाहिए था वो नहीं मिला है या वो कोर्स नहीं मिला, तो आपको अपग्रेड करना है, कोई दिक्कत नहीं, आपको अपग्रेड करना चाहिए उसमें।
अब बात करते हैं फीस की। मान लो कि फर्स्ट राउंड की कॉलेज के अंदर आपकी फीस थी, आपके कॉलेज की फीस पंद्रह हज़ार रुपये आप, ये कब है? जब आप अपग्रेड का बटन दबाओगे तब। फर्स्ट राउंड की कॉलेज के अंदर आपकी पंद्रह हज़ार रुपये फीस है और सेकंड राउंड वाली जो कॉलेज में जिसमें आपका एडमिशन हो रहा है उसमें मान लो कि बीस हज़ार रुपये फीस है, तो आपको कितना पे करना पड़ेगा? क्या पंद्रह हज़ार रुपये जो पे कर दिए वो गए आपके, या बीस हज़ार रुपये और अलग से पे करेंगे? नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। कितना? पाँच हज़ार रुपये। अगर पिछले वाले फर्स्ट कॉलेज के जो राउंड था उसमें पंद्रह हज़ार थे, जो सेकंड राउंड में अपग्रेड के बाद में जो कॉलेज मिलता है उसकी बीस हज़ार रुपये फीस है। अगर इसका उल्टा हुआ, उल्टा होने का मतलब क्या है, यानी पहले वाले कॉलेज की फीस आपकी पंद्रह हज़ार, दूसरे वाले की बारह है, तो तीन हज़ार रुपये आपको रिफंड हो जाएगी। अपग्रेड करने पर आपको एक्स्ट्रा कोई पेमेंट आपको नहीं देना। नेक्स्ट बात करते हैं अपग्रेड और फ्रीज। अपग्रेड और फ्रीज, अपग्रेड ऊपर के कॉलेज में होगा, नीचे के कॉलेज में नहीं होगा। एक बात ध्यान रखना है, आपने मान लो कि प्रेफरेंस इस तरह से भरी है कि आपको जो कॉलेज मिला आप चाहते हैं यार ये नीचे, मुझे नीचे वाला चाहिए था, नहीं, नीचे नहीं जा सकते, ऊपर आप जा सकते हैं। तो अपग्रेड ऊपर के कॉलेज में होगा। अपग्रेड में कॉलेज नहीं मिला तो अगला प्रश्न आता है कि हमने अपग्रेड किया लेकिन अपग्रेड में कॉलेज नहीं गया, तो क्या हमारी पहले वाला जो फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला वो भी चला जाएगा क्या? नहीं, ऐसा नहीं होगा। फर्स्ट राउंड वाला कॉलेज तो आपके पास रहेगा, वो तब तक रहेगा जब तक अपग्रेड में आपको दूसरा कॉलेज अलॉट नहीं हो जाता है। अपग्रेड होने के बाद चॉइस मिलेगी क्या? हम जैसे ही अपग्रेड हो गए, यानी मान लो कि दूसरी कॉलेज, <clears throat> मान लो कि आप दो कॉलेज को टारगेट कर रहे थे, मान लो कि आप lady Shri Ram college Miranda house में से कर रहे थे, कोई भी गर्ल्स हो आप, तो मान लो आपको कि मिरांडा हाउस मिल गया, आप चाहते हो कि नहीं मुझे तो लेडी श्री राम कॉलेज चाहिए था, तो ऐसा नहीं है। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको फर्स्ट अपग्रेड होने के बाद में चॉइस नहीं मिलेगी, आपको अपग्रेड हुआ हुआ कॉलेज ही लेना पड़ेगा। यानी प्रेफरेंस में प्रायोरिटी आपकी वही है तो वही लेना पड़ेगा। अपग्रेड होने के बाद जो कॉलेज मिला वही लेना पड़ेगा। तो जिसको आपको नहीं चाहिए तो फिर मत कीजिएगा अपग्रेड आप, ठीक है। तो आपको चॉइस अपग्रेड होने के बाद नहीं मिलेगी, अपग्रेड होने के बाद जो अपग्रेडेड, अपग्रेडेड कॉलेज मिलेगा वही आपको रखना पड़ेगा, उसमें चॉइस नहीं मिलेगी। एक और बात आपको हम बताते हैं, उत्कर्ष शिक्षा महोत्सव के अंदर तेरह से इक्कीस अगस्त तक जितने भी उत्कर्ष के कोर्स है उसमें ट्रिपल एक्स आपको ऑफर मिल रहा है। ट्रिपल एक्स खुशियाँ किस तरह से हैं, स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर फ्लैट 78% डिस्काउंट और निर्मल सर के जन्मदिवस पर 13% अतिरिक्त discount N G thirteen coupon code लगाने पर, और रक्षाबंधन के उपलक्ष्य में up to hundred percent reward point मिल रहे हैं। तो घर बैठे आप अपनी CUET की तैयारी कीजिएगा और अपने साथियों को भी बताइएगा। नेक्स्ट अगले पॉइंट की बात करते हैं कि कॉलेज डिलीट या ऐड कर सकते हैं क्या। अब भाई हम जैसे ही अपग्रेड करेंगे या तो सेकंड राउंड के लिए हम जाएंगे तो उसमें हम कॉलेज को हम डिलीट कर सकते हैं या ऐड कर सकते हैं। तो सेकंड राउंड में हम कॉलेज को डिलीट या ऐड नहीं कर सकते, लेकिन रीऑर्डरिंग कर सकते हैं। रीऑर्डरिंग का मतलब मान लो कि आपके टॉप टेन कॉलेज थे, है ना, एक से लेकर के एक दो इस तरह से करके टॉप टेन कॉलेज थे, आपका आठ नंबर कॉलेज के अंदर यहाँ पर फर्स्ट राउंड के अंदर आया, ऊपर कितनी है, ऊपर आपकी सात कॉलेज, तो सात कॉलेज को आप अरेंज कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो अब मान लो तो आपको सेकंड राउंड की कॉलेज फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी, तो उसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, रीऑर्डरिंग कर सकते हैं, लेकिन नया कॉलेज ऐड आप इसमें नहीं कर सकते हैं, ना डिलीट कर सकते हैं। No seat allocation first round, भाई आप वे विद्यार्थी बेचारे जो वीडियो देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि सर सबकी बात बता रहे हैं लेकिन हमारे तो सीट ही नहीं मिली है, आप उनकी बात करें तो डोंट वरी, चिंता नहीं करनी है। सेकंड राउंड की कट ऑफ कम रहने वाली है, आपको चिंता नहीं करनी है। सेकंड राउंड में आपकी संभावनाएं बहुत प्रबल हो जाती है और उसके मैं आपको कारण बताता हूँ, रीजन बताता हूँ कि सेकंड राउंड आपके लिए क्यों महत्वपूर्ण है। जिनको सीट नहीं मिला है वेट करना है। क्यों करना है वेट? क्योंकि फी पेमेंट बहुत सारे विद्यार्थी जो नहीं करेंगे फर्स्ट राउंड के लिए तो वो सीटें आपकी खाली हो जाएगी। दूसरा, डॉक्यूमेंट कंप्लीट जिनके नहीं होंगे तो उनका एडमिशन रिजेक्ट हो जाएगा। नंबर तीन, विड्रॉ कर लेंगे कुछ विद्यार्थी तो वो सीट कम हो जाएगी। नंबर चार, फॉर्म में बहुत सारे विद्यार्थी होंगे, एरर होंगे, बहुत सारी चीजें होंगी तो वो सीट आपकी कम हो जाएगी और कट ऑफ इसलिए क्या हो जाएगी, कम रह जाएगी। तो सीट नहीं मिली है उन विद्यार्थियों को डरने की जरूरत नहीं है। सेकंड राउंड तक आपको वेट करना ही करना है, आपको निश्चित रूप से संभावनाएं, आपकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बता दिया है, आपने क्या क्या कर लिया है, कैसे कैसे कर लिया है, कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना और ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताना, अपने सभी साथियों को शेयर भी करना। Thank you so much.